सो गाइस welcome back, कैसे हो आप लोग? सो लास्ट वीडियो में मैंने laptop के बहुत ही बेसिक्स के बारे में बताया था, जिसमें कि मैंने पोर्ट्स, उसके यूजेस और स्टार्टअप और माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट को कवर अप किया था। सो, इस वीडियो में मैं laptop ऑन होने के बाद के कुछ बेसिक्स चीज़ों और कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन के बारे में बताने वाला हूँ। So let's start this lesson. तो laptop स्टार्ट होने के बाद स्क्रीन कुछ इस तरह का दिखाई देता है, बट मेरा laptop क्योंकि पहली बार ऑन नहीं हो रहा है तो मेरा स्क्रीन कुछ इस तरह का दिखता है, बट सारी चीज़ें सेम ही है, बस मैंने इसे अपने अकॉर्डिंग पर्सनलाइज कर लिया है, पर वो मैं बाद में बताता हूँ कि पर्सनलाइज कैसे किया जाता है। सो, सबसे पहले मैंने लास्ट वीडियो में ट्रैक पैड या माउस के यूजेस के बारे में बताया था। सो लेफ्ट या राइट क्लिक तो आपको पहले से पता होगा, बट सबसे पहले स्टार्ट करते हैं कि कब आपको left click करना रहता है और कब आपको राइट क्लिक करना रहता है। तो किसी भी फाइल को सेलेक्ट करने के लिए माउस के कर्सर को उस फाइल के ऊपर लेके जाना है एंड कर्सर इस व्हाइट वाले एरो को कहते हैं, ये जो एरो आपको नजर आ रहा है। तो सेलेक्ट करने के लिए फाइल के ऊपर लेके जाना है एंड सिंगल टाइम आपको left click करना है। तो मैंने अपने पिछले वीडियो में बताया था कि left click करने के लिए आप चाहो तो आप ये अपना लेफ्ट बटन को भी यूज कर सकते हो, या तो आप अगर चाहो तो आप एक टैप भी कर सकते हो एक बार left click करने के लिए। सो सेलेक्ट करने के लिए आपको एक बार टैप करना है या एक बार आपको left click का बटन प्रेस करना है। और ओपन करने के लिए आपको इसी के ऊपर लेकर जाना है अपने माउस के कर्सर को, उसके बाद दो बार क्लिक करना है या फिर आपको दो बार टैप करना है। सो इस तरह से किसी फाइल को खोला जा सकता है। एंड अगर कोई फाइल सेलेक्टेड है, जैसे कि ये इमेज अभी मेरा सेलेक्टेड है, तो आप इसके ऊपर देख सकते हो कि एक ब्लू कलर का बॉक्स आपको चारों तरफ नजर आएगा। सो, इसका मतलब ये है कि ये फाइल अभी सेलेक्टेड है एंड जो नहीं सेलेक्टेड है वहां पर कोई भी बॉक्स आपको ऊपर में दिखाई नहीं देगा। एंड अगर इस सिलेक्शन को वापस हटाना है तो कहीं भी बाहर के एरिया में एक बार वापस से क्लिक करो, तो ये सिलेक्शन अपने आप ही हट जाएगा। एंड अगर इसके ऑप्शन को खोलना है तो राइट क्लिक करने के लिए सबसे पहले इसके ऊपर ले जाना है एंड उसके बाद यहाँ पे राइट क्लिक जो आपका बटन है उसको आपको एक बार प्रेस करना है, सो ये आपका खुल जाएगा इसका ऑप्शन। सो सबसे पहले मैं आपको डेस्कटॉप के इंटरफेस के बारे में बता दूं। सो ये डेस्कटॉप आपको पिछले वाले की तरह सेम ही लग रहा होगा, बट कुछ चीजें चेंज है। सो सबसे पहले ये जो बीच वाला एरिया है, जिस जो आपको स्क्रीन दिखाई दे रहा है, इस स्क्रीन को हम लोग डेस्कटॉप कहते हैं। सो ये एक इंपॉर्टेंट वर्ड है क्योंकि मैं बाद में बहुत ज़्यादा इस वर्ड को यूज़ करने वाला हूँ। सो इसे हम लोग डेस्कटॉप कहते हैं। नेक्स्ट, इसके बाद आपको यहाँ पे डेस्कटॉप के ऊपर कुछ चीज़ें नज़र आ रही होंगी छोटे-छोटे, इसे हम आइकन्स कहते हैं। सो ये आइकन्स बेसिकली किसी सॉफ्टवेयर का या किसी फाइल का या किसी फोल्डर का रिप्रेजेंटेशन होता है, और अगर आपको कोई भी सॉफ्टवेयर को खोलना है, फाइल या फोल्डर को खोलना है, तो आप इसी Icon को यूज़ करोगे। सो इसे Icon कहते हैं। इसके बाद आता है आपका सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट जो कि है आपका Taskbar. सो ये Taskbar आपका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। सो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं इस बटन से। सो इस बटन को स्टार्ट कहा जाता है, जो कि आप लोग जानते होंगे। सो इस स्टार्ट बटन को अगर आप प्रेस करोगे सो, यहाँ पे आपको एक ऑप्शंस खुलकर मिलेगा जिसमें कि आपके laptop में जितना भी सॉफ्टवेयर्स अवेलेबल है या laptop का जो भी सेटिंग्स अवेलेबल है उन सारे का ऑप्शंस यहाँ पर अवेलेबल रहता है स्टार्ट में। स्टार्ट के बाद आपका नेक्स्ट बटन जो आता है वो है search bar. So search bar में अगर आपको किसी भी चीज़ को सर्च करना है कंप्यूटर में, सो आप इस बार में सर्च कर सकते हो। और ये पूरे हार्ड डिस्क का है या पूरे आपका सेटिंग्स ऑप्शंस जितना भी अवेलेबल है आप यहाँ पर सर्च कर सकते हो। बट यस, इसका मतलब ये ये नहीं है कि आपको जो भी मूवी सर्च करना है आप यहाँ पे करने लगो, बिकॉज पूरे laptop को सर्च करने में टाइम लगता है, सो दैट्स वाई ये टाइम लेगा। सो सर्च बार के बाद नेक्स्ट आता है Cortana button. I don't know इसे प्रोनाउंस कैसे करते हैं। सो, ये आपका गूगल असिस्टेंट की तरह है या सीरी की तरह है या एलेक्सा की तरह है, जो भी आप यूज़ करते हो। सो, इस बटन को अगर आप प्रेस करोगे तो बेसिकली आप वही चीज़ कर सकते हो जो कि आप गूगल असिस्टेंट के साथ करते हो। ओके गूगल वाला सिनेरियो इसका भी है जिसमें कि आप हे कॉर्टेना बोल सकते हो। फिर इसके बाद आपको यहाँ पर एक मिलता है टास्क व्यू। सो, इसके बारे में मैं बाद में डिस्कस करूंगा, ये एक इंपॉर्टेंट बटन है। बट इसमें आपको दिखाई देता है कि लेटेस्ट आपका कौन-कौन सा सॉफ्टवेयर चल रहा है, प्लस आपने पहले क्या-क्या यूज़ किया है एंड आपके laptop में जो भी डेस्कटॉप अवेलेबल है। सो, ये बाद में बताने की चीज़ है, ये अभी बिगनर के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। टास्क व्यू के बाद आपको यहाँ पर कुछ आइकन्स नजर आएंगे। जैसा कि मैंने बोला ये सारा आइकन्स है। सो, यहाँ पर नीचे में जो आपको दिखाई देता है ये भी सारा आइकन्स ही है। इन सारे चीज़ को आइकन ही कहा जाता है। सो, ये जो आइकन है ये बेसिकली किसी भी सॉफ्टवेयर का या किसी भी ऑप्शन का शॉर्टकट होता है जो कि हम लोग नीचे Taskbar में add करते हैं। सो, आप लोग जो भी चाहो आप इसे add कर सकते हो। और अगर आप फर्स्ट टाइम के अकॉर्डिंग देखोगे सो मेरे पास जो यहाँ पे सॉफ्टवेयर का शॉर्टकट्स है वो डिफरेंट है जो कि आपका स्टार्टिंग में रहता है। सो, यहाँ पर आप अपने अकॉर्डिंग पुट कर सकते हो या अपने अकॉर्डिंग हटा सकते हो। और इसके बाद का जितना भी आपको स्पेस नजर आ रहा है आपका, जैसे जैसे ये ऑप्शंस भरते जाएगा वैसे वैसे यहाँ आपका स्पेस भी फिल होते चला जाएगा। एंड अगर आप किसी भी सॉफ्टवेयर को ओपन करते हो तो वो सॉफ्टवेयर आपका यहाँ पर शो करते चला जाएगा। फिर आते हैं Taskbar के राइट साइड में। सो Taskbar के राइट साइड में आपको यहाँ पर कुछ टूल्स का ऑप्शन दिखाई देगा और ये सारे टूल्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। सो, सबसे पहले यहाँ से शुरू करता हूँ। सो, ये है डेट एंड टाइम। सो ये आपको बताने की ज़रूरत नहीं है, आपको ऑलरेडी पता होगा। फिर नेक्स्ट यहाँ पर आपको एक इंग्लिश दिखाई दे रहा होगा एंड यहाँ पर एक कीबोर्ड का साइन दिखाई दे रहा होगा। सो ये दोनों ऑप्शनल है, आप चाहो तो रख सकते हो या हटा भी सकते हो, मैंने ऑन करके रखा हुआ है, ये अभी इंपॉर्टेंट नहीं है। इसके बाद फिर आपको यहाँ पे कुछ टूल्स दिखाई देंगे जिसमें से ये वाला टूल जो है ये आपका इंटरनेट कनेक्टिविटी का है। सो अगर आप वाईफाई कनेक्ट करते हो तो आपका यहाँ पर इससे आप ओपन कर सकते हो वाईफाई। फिर ये जो बटन है ये आपका स्पीकर का है, ये आपको ऑलरेडी पता है, जिसको कि आप क्लिक करके laptop का साउंड इंक्रीज या डिक्रीज कर सकते हो। ये जो है आपका बैटरी लाइफ के बारे में बताता है कि आपका कितना परसेंट बैटरी बचा हुआ है laptop में।
एंड इसके बाद फिर ये जो है माइक का है, क्योंकि मैं laptop से अभी रिकॉर्ड कर रहा हूँ, सो दैट्स वाई माइक का साइन भी यहाँ पर है। एंड इन सारे टूल्स के बाद आपको यहाँ पर एक छोटा सा एरो दिखाई देगा। सो अगर आप इस एरो को क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे कुछ एक्स्ट्रा टूल्स भी दिखाई देंगे। सो बहुत बार आपका बैटरी वाला साइन इसके अंदर रह सकता है या आपका स्पीकर का साइन इसके अंदर रह सकता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं बैटरी वाले को अभी अंदर डाल देता हूँ, सो आप देख सकते हो बैटरी यहाँ पर अंदर शो कर रहा है। तो अगर आपके स्टार्टिंग में आपका कोई ऐसा इंपॉर्टेंट साइन अंदर है एंड अगर आपको इसे बाहर निकालना है इस जगह पर, सो आप अपने माउस के कर्सर को इसके ऊपर ले जाओ एंड एक बार left click कर कर फिर माउस को ड्रैग करो। सो ड्रैग करके आप यहाँ पर लाके इसे छोड़ दोगे तो ये फिर बाहर निकल कर आ जाएगा। सो, इसी तरह से आप इसे फिर बंद कर सकते हो। और अगर आपको लेफ्ट राइट करना है तो फिर सेम प्रोसेस, माउस को इसके ऊपर ले जाओ एंड इसके बाद आप left click कर कर फिर ड्रैग करके जिधर भी आपको करना है उस साइड इसे कर सकते हो। एंड यहाँ पर आपको लास्ट में एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, इसे नोटिफिकेशन बार कहते हैं। सो, ये आपका विंडोज़ सेवन या एट में नहीं हुआ करता था, ये विंडोज़ टेन का फीचर है। सो, अगर आप इसे ऑन करोगे सो आपका यहाँ पर जितना भी नोटिफिकेशन आया रहेगा वो सारा यहाँ पर शो करता है। एंड यहाँ पर नीचे में कुछ ऑप्शंस भी रहते हैं जिसको कि आप यूज कर सकते हो। एंड यहाँ पर लास्ट में आपको एक लाइन दिखाई दे रहा होगा, तो ये एक्चुअली सो डेस्कटॉप का Icon है, इसके बारे में मैं बाद में बताता हूँ। सो मोस्ट ऑफ द लोग यहाँ तक अच्छे से फैमिलियर होंगे। सो, अब आते हैं नेक्स्ट पॉइंट पर। सो, आप यहाँ पर कुछ आइकन्स देख रहे हो। सो, स्टार्टिंग में यहाँ पर कुछ यूजलेस आइकन्स भी रहते हैं, सो, उसे हम लोग हटा सकते हैं, या अगर आपके यहाँ पर डेस्कटॉप पे कोई यूजलेस Icon है तो आप चाहो तो उसे भी हटा सकते हो। सो, किसी भी Icon को रिमूव कैसे किया जाता है? तो रिमूव करने के लिए आपको जिस Icon को रिमूव करना है यहाँ नीचे Taskbar से उस Icon पे ले जाओ एंड उसके बाद आप यहाँ पर राइट क्लिक करो एंड यहाँ पर आपको अनपिन फ्रॉम Taskbar का ऑप्शन दिखाई देगा। तो आप इसे जैसे ही क्लिक करोगे सो ये यहाँ से अनपिन हो जाएगा। सो स्टार्टिंग में आपका जो भी माइक्रोसॉफ्ट स्टोर या फिर जो भी आपका रहता है इंटरनेट एक्सप्लोरर, आप चाहो तो उसे यहाँ से अनपिन कर सकते हो। फिर नेक्स्ट आता है कि आप अपने डेस्कटॉप से किसी Icon को कैसे डिलीट कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं चाहता हूं कि मैं अपने ओबीएस स्टूडियो को मैं यहां से हटा दूं तो आपको सिंपली बस डिलीट प्रेस कर देना है एंड ये यहां से हट जाएगा। इसके बाद अगर आप चाहते हो अपने स्टार्ट मेन्यू से किसी चीज़ को डिलीट करना, स्टार्टिंग में यहाँ पे बहुत सारा यूजलेस आइकन्स यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा। सो अगर आप उसे यहाँ से हटाना चाहते हो, फॉर एग्जांपल स्टार्टिंग में भी यहाँ पर स्पॉटिफाई रहता है एंड अगर मुझे स्पॉटिफाई को हटाना है सो सिमिलरली स्पॉटिफाई के ऊपर अपने माउस के कर्सर को ले जाओ एंड यहाँ पर राइट क्लिक करो एंड उसके बाद यहाँ पर अनइंस्टॉल नहीं आपको करना है, यहाँ पर अनपिन फ्रॉम स्टार्ट कर देना है। तो आप इसे जैसे ही अनपिन करोगे सो यहाँ पर से जो भी एप्लीकेशन होगा वो गायब हो जाएगा। सो इस तरह से स्टार्टिंग का जितना भी यूजलेस ऐप है आप यहाँ से हटा सकते हो। सो Icon को अनपिन करना तो सीख लिया, सो अब पिन कैसे किया जाता है? That means अगर आपको किसी सॉफ्टवेयर का Icon आपको अगर डेस्कटॉप पे चाहिए या Taskbar पे चाहिए या आपके अपने स्टार्ट मेन्यू में चाहिए तो आप उसे पिन कैसे कर सकते हो। तो सबसे पहले किसी भी Icon को डेस्कटॉप या स्टार्ट मेन्यू पे पिन करने के लिए आपको स्टार्ट खोलना है एंड स्टार्ट खोलने के बाद आपको इस वाले लिस्ट में जो आपको यहाँ पर लिस्ट नज़र आ रहा है, इस इतने तरह के सॉफ्टवेयर आपके laptop में अवेलेबल है। सो इसमें से आपको जिसको भी पिन करना है आप कर सकते हो। फॉर एग्जांपल अभी मैंने स्पॉटिफाई हटा के दिखाया था, अब मैं वापस स्पॉटिफाई को पिन कर देता हूँ। क्लिक करना है, राइट क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा पिन टू स्टार्ट। तो आप जैसे ही पिन टू स्टार्ट पे क्लिक करोगे तो ये आपके स्टार्ट में जाकर पिन हो जाएगा। एंड इसके बाद अगर आप चाहो तो यहाँ से इसका लोकेशन भी चेंज कर सकते हो। तो लोकेशन चेंज करने के लिए आपको इसके ऊपर कर्सर ले जाना है एंड फिर आपको left click करना है एंड आपको जहाँ जाना है वहाँ जाकर आप इसे ड्रैग करके छोड़ दो। सो ये हो जाएगा। फिर अगर आपको किसी एप्लीकेशन को या किसी Icon को डेस्कटॉप पे डालना है, सो डेस्कटॉप पे डालने के लिए आपको स्टार्ट में जाना है। इसी ऑप्शंस में से आपको डेस्कटॉप पे जिस भी चीज़ को डालना है, फॉर एग्जांपल अगर मैं ये अलार्म एंड क्लॉक को डेस्कटॉप पे डालना चाहता हूँ तो अलार्म एंड क्लॉक के ऊपर जाओ एंड उसके बाद यहाँ पर left click करो एंड left click को बिना छोड़े हुए आप इसे डेस्कटॉप के ऊपर ड्रैग करके ड्रॉप कर दो। सो, इसे हम लोग ड्रैग एंड ड्रॉप कहते हैं। एंड यस, एक चीज इंपॉर्टेंट है कि इसके पहले मैंने जितने भी चीज के बारे में बताया है ड्रैग एंड ड्रॉप करने के लिए, उन सारे में आपको left click को प्रेस कर कर उसे ड्रैग करना है, left click छोड़कर नहीं करना है। अगर आपको किसी Icon को यहाँ नीचे Taskbar में लाना है तब आप कैसे ला सकते हो। एंड आप यहाँ स्टार्ट में जाओ एंड यहाँ पर जिस भी सॉफ्टवेयर को आप पिन करना चाहते हो, जैसे अभी मैंने प्रीमियर प्रो को हटाया था, सो आप इसके ऊपर जाकर राइट क्लिक करो। सो इसके बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल रहा है अनपिन फ्रॉम स्टार्ट, अनइंस्टॉल या मोर। सो अनपिन फ्रॉम स्टार्ट करोगे तो मेरा यहाँ पर जो प्रीमियर प्रो का Icon है वो यहाँ से हट जाएगा। सो मैं मोर में जाऊंगा। सो यहाँ पर आपको ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा पिन टू Taskbar. सो अगर आप इसे क्लिक करोगे तो आपके Taskbar पर ये पिन हो जाएगा। एंड अगर आपको Taskbar पर लेफ्ट या राइट करना है सॉफ्टवेयर तो तरीका वापस सेम ही है, Icon के ऊपर जाओ एंड इसके बाद left click करके बिना left click छोड़े हुए ड्रैग करते हुए आपको जहां पर भी इसे डालना है वहां पर जाके इसे ड्रॉप कर दो। सो ये आपका रिप्लेस हो जाएगा। अब इसके बाद आपका क्वेश्चन ये हो रहा होगा कि आप अपने हार्ड डिस्क के अंदर कैसे जा सकते हो या आपके कंप्यूटर में जो डेटा है आप वहां तक कैसे पहुंच सकते हो।
सो, उसके लिए आप दो चीज़ यूज़ कर सकते हो, जिसमें से एक है आपका ये This PC का ऑप्शन जो आप यहाँ पर देख सकते हो एंड दूसरा है ये फाइल एक्सप्लोरर जो कि आप यहाँ पर देख सकते हो। सो, ये जो फाइल एक्सप्लोरर है ये तो आपको स्टार्टिंग में भी मिल जाएगा जब आपका laptop फर्स्ट टाइम बूट करोगे तो, बट ये This PC का जो ऑप्शन है ये आपको स्टार्टिंग में नहीं मिलता है। सो, सबसे पहले आप ये This PC का ऑप्शन ला कैसे सकते हो। सो, मैंने अभी अभी बताया कि अगर आपको किसी भी Icon को यहाँ पर लाना है डेस्कटॉप पे तो आपको स्टार्ट में जाकर लाना पड़ता है। सो, स्टार्ट में अगर आप टी में जाओगे तो आपको यहाँ पे This PC का ऑप्शन नजर नहीं आएगा। तो अगर आपको This PC चाहिए तो आप इन ऑप्शंस में से ढूंढ सकते हो। वैसे This PC आपका विंडोज सिस्टम में होता है अवेलेबल। सो आप चाहो तो यहाँ से This PC को ड्रैग एंड ड्रॉप करके अपने डेस्कटॉप पर ले जाकर छोड़ सकते हो। सो आप यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे This PC आ गया है। सो अगर आप ये This PC को ड्रैग एंड ड्रॉप करके यहाँ पे छोड़े हो तो आप मेरे वाले This PC और इस वाले This PC में एक डिफरेंस नोटिस करो। सो, मेरे वाले This PC में यहाँ पर एक एरो मार्क नहीं लगा हुआ है एंड इस वाले This PC में यहाँ पर एक एरो मार्क लगा हुआ है। सो, सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पर यह है कि ये एरो मार्क का मतलब क्या होता है। सो, इस एरो मार्क का मतलब होता है कि ये जो Icon है एक शॉर्टकट है, ये ओरिजिनल Icon नहीं है, मतलब इसका ओरिजिनल लोकेशन कहीं और है एंड आपने इसे अपने कन्वीनियंट के लिए किसी और जगह पर प्लेस किया है। तो इसीलिए मेरे इस This PC में एक शॉर्टकट का साइन है एंड इस पीसी एंड इस This PC में नहीं है। एंड अगर आप पहले के ऑप्शंस को देखोगे जैसे अलार्म एंड क्लॉक जो कि मैंने अभी अभी डाला था, या मेरे जितने भी सॉफ्टवेयर हैं तो ये सारे में शॉर्टकट का साइन बना हुआ है। That means ये मेरा ओरिजिनल Icon नहीं है, ये मैंने ड्रैग एंड ड्रॉप करके यहाँ पर डाला है। सो, अब आपका क्वेश्चन ये अराइज हो रहा होगा कि अगर मैं ड्रैग एंड ड्रॉप करके इस This PC को लाया हूं तो फिर ये कहां से आता है एंड ये लाना क्यों इंपॉर्टेंट है, ये क्यों नहीं। सो, आप इस वाले Icon को डेस्कटॉप पे रखो, ये मैं पर्सनली रिकमेंड कर रहा हूं एंड इस वाले को आप चाहो तो डिलीट कर सकते हो। अब क्वेश्चन ये अराइज होता है कि आप इस वाले This PC को कैसे ला सकते हो। सो, अगर आप किसी भी खाली स्पेस में राइट क्लिक करोगे सो यहाँ पर आपको कुछ ऑप्शंस देखने को मिलेगा, जिसमें से आप एक सबसे इंपॉर्टेंट जानते होंगे जो कि रिफ्रेश होता है। उसके बाद और भी कुछ ऑप्शंस होते हैं व्यू का, सॉर्ट बाय का, एंड इसमें और भी आपको कुछ ऑप्शन देखने को मिलता है। सो आपको यहाँ पर जाना है नीचे पर्सनलाइज में। मैं पर्सनलाइज के लिए मैं एक अलग से डिटेल वीडियो बनाऊंगा। एंड उसके बाद आपको यहाँ पर थीम्स में जाना है एंड थीम्स में जाने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हो इधर राइट साइड में एक ऑप्शन दिया हुआ है डेस्कटॉप Icon सेटिंग का। सो आप अगर डेस्कटॉप Icon सेटिंग पे क्लिक करोगे तो ये छोटा सा डायलॉग बॉक्स खुलेगा। सो अगर आप स्टार्टिंग में पहली बार अपने कंप्यूटर को ओपन कर रहे हो सो उस समय आपका ये कंप्यूटर वाला जो साइन है ये अनचेक रहता है। उस समय आपका रिसाइकिल बिन या नेटवर्क या और भी चीजें रह सकती है और ये अनचेक रहता है। सो अगर आपको This PC लाना है तो आपको इस वाले साइन पे जाके क्लिक करना होगा।
उसके बाद फिर अप्लाई करना होगा एंड फिर ओके प्रेस करना होगा। सो, आपके स्टार्ट में जो पहले से सिर्फ रिसाइकल बिन हुआ करता था स्टार्टिंग में, आपका ये This PC भी आ जाएगा, वो भी बिना शॉर्टकट के साइन का। सो, अगर आप This PC को ओपन करते हो तो फिर आप यहाँ अपने हार्ड ड्राइव में आ जाते हो। सो, यहाँ से आप अपने हार्ड डिस्क के अंदर जितने भी डेटा हैं वो सारे चीज को आप यहाँ से एक्सेस कर सकते हो। सो, अब आते हैं कंप्यूटर के सबसे तीन इंपॉर्टेंट बटन्स पर, जो कि आप यहाँ पे राइट साइड में देख सकते हो। सो, ये तीन बटन कंप्यूटर का सबसे इंपॉर्टेंट बटन होता है। सो, सबसे पहला बटन है जिसे हम लोग Minimize कहते हैं। सो, अगर आप इस बटन को सेलेक्ट करोगे that means आपको सिंगल टाइम left click करना है। सो, अगर सेलेक्ट करोगे तो ये विंडो आपका Minimize हो जाएगा, that means ये आपके बैकग्राउंड में चला जाएगा। सो, आप अब मोबाइल यूज़ करते हो तो मोबाइल में अगर आप बीच से अगर आप स्वाइप कर देते हो तो सारा ऐप्स जैसे Minimize हो जाता है, सिमिलरली वही चीज़ है। सो, आपका ये Minimize हो जाएगा। बट Minimize का मतलब बंद होना नहीं होता है। Minimize का मतलब है वो स्क्रीन सिर्फ आपका दिखाई नहीं दे रहा है, वो आपका नीचे आ चुका है। सो, अब यहाँ पर देख सकते हो कि मेरे यहाँ फाइल एक्सप्लोरर पे आपका डिफरेंट तरह का मार्क आ गया और नीचे ब्लू कलर का साइन है। That means यहाँ पर मेरा कोई ना कोई फाइल खुला हुआ है। सो, अगर आप इसके ऊपर अपना कर्सर ले जाओगे सो आपको इस तरह का ऑप्शन दिखेगा एंड अगर आप सिंगल टाइम left click करोगे तो फिर ये ओपन हो जाएगा। सो Maximize का मतलब होता है कि ये जो आपका स्क्रीन अभी छोटा सा दिखाई दे रहा है, अगर मैं इसे प्रेस करूंगा तो ये मेरा फुल स्क्रीन हो जाएगा। सो, इसके लिए भी आपको सिंगल टाइम left click करना है। सो, इसे आप प्रेस करोगे सो ये आपका फुल स्क्रीन हो जाएगा। सो, इसी तरह से अगर वापस आपको इसे छोटा करना है तो उसके लिए आपको फिर से इसे प्रेस करना पड़ेगा सिंगल टाइम, तो ये आपका वापस से छोटा हो जाएगा। एंड इसके बाद आते हैं सबसे इंपॉर्टेंट बटन पर, जो कि है आपका Cross button. सो इसके बारे में मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, आपको पहले से पता होगा कि अगर आप Cross button को क्लिक करोगे तो आपका ये विंडो बंद हो जाएगा। सो आप एक चीज़ नोटिस करोगे कि जब आपने This PC को खोला था तो आपका ये फाइल एक्सप्लोरर ओपन हुआ था। सो ऐसा क्यों? सो एक्चुअली उसका रीज़न ये है कि ये This PC और ये फाइल एक्सप्लोरर दोनों सेम चीज़ ही है। इसके बाद आपके दिमाग में एक क्वेश्चन अराइज हो रहा होगा कि हमने सारे सॉफ्टवेयर का शॉर्टकट तो अपने डेस्कटॉप पे डाल दिया, तो क्या हम लोग फाइल के शॉर्टकट को भी डेस्कटॉप पे डाल सकते हैं? अगर आपको इस फोल्डर का शॉर्टकट डेस्कटॉप पे बनाना है तो इस फोल्डर को सेलेक्ट करना है left click करके सिंगल टाइम, एंड फिर आपको एक बार राइट क्लिक करना है। सो राइट क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देखोगे बहुत सारा ऑप्शंस खुल जाएगा। एंड इसके बाद आप यहाँ पे सेंड टू में जाओ एंड यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा डेस्कटॉप क्रिएट शॉर्टकट का। तो जैसे ही आप इसे प्रेस करोगे ये आपका डेस्कटॉप पे शॉर्टकट क्रिएट हो जाएगा। सो, ये था सारा शॉर्टकट के बारे में। सो, अब आता हूं शॉर्टकट से रिलेटेड सबसे इंपॉर्टेंट नोट। सो, सबसे पहला पॉइंट ये है कि किसी भी शॉर्टकट को डिलीट करने से आपका ओरिजिनल फाइल डिलीट नहीं होता है। सो, आप चाहो तो किसी भी शॉर्टकट को डिलीट कर सकते हो, जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में अपने डेस्कटॉप पे से डिलीट किया, अपने Taskbar से डिलीट किया, या आप कहीं से भी कोई भी शॉर्टकट को डिलीट कर सकते हो। बट इतना ध्यान रखना कि जिस भी शॉर्टकट को आप डिलीट करो उसमें वो एरो का मार्क जरूर रहे, अदरवाइज वो आपका ओरिजिनल फाइल रहेगा, एक्सेप्ट आपके Taskbar पे जितनी भी चीजें हैं। Taskbar वाले में आपको एरो मार्क नहीं देखने को मिलेगा, बाकी हर जगह आपके Icon में यहाँ पर एक एरो मार्क रहता है। सो, किसी भी शॉर्टकट को डिलीट करने से आपका ओरिजिनल फाइल डिलीट नहीं होता है। अगर आप अपने किसी भी शॉर्टकट को खोलकर किसी फाइल को डिलीट कर दोगे तो फिर ओरिजिनल फाइल डिलीट हो जाएगा। जैसे कि ये मेरा डी ड्राइव का शॉर्टकट है एंड अगर मैं इस शॉर्टकट को डिलीट कर दूं तो इससे कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। बट अगर मैं इस डी ड्राइव को खोलकर, दैट मीन्स आप डबल क्लिक करोगे तो ये डी ड्राइव खुल जाएगा एंड इसके बाद अगर मैं किसी चीज को डिलीट कर दूं तो वो जरूर डिलीट हो जाएगा। सो दैट्स वाई शॉर्टकट को खोल के कभी डिलीट नहीं करना है। बट किसी भी Icon में अगर शॉर्टकट का साइन बना हुआ है, दैट मीन्स वो एरो मार्क, देन आप उसको डिलीट कर सकते हो। सो, ये वीडियो ऑलरेडी बहुत ज्यादा लंबा हो चुका है, सो इस वीडियो में बस शॉर्टकट तक ही रहने देते हैं। So that's it for this lesson. So बाकी मैं नेक्स्ट लेसन में कवर अप करूंगा और उसके लिए सब्सक्राइब जरूर कर देना अगर नहीं किया हो तो, एंड लाइक भी कर देना एंड शेयर भी कर देना यार अपने दोस्तों के साथ जिनको भी laptop के बेसिक्स को जानना है। So that's it for this video. So see you guys in next video. So तब तक के लिए बाय बाय।